Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम आपके इंग्लिश इंप्रूवमेंट के लिए लाए हैं एक छोटी सी short story. बहुत ही मज़ेदार स्टोरी है, एंड तक देखिएगा। और साथ ही साथ इस स्टोरी के माध्यम से हम लोग इंग्लिश स्पीकिंग की प्रैक्टिस करेंगे। छोटे छोटे जो वर्ड हमारे लिए नए होंगे उसको नोटिस भी करिएगा आप, और सेंटेंस को इंग्लिश से हिंदी में कैसे translate करते हैं इसकी भी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे साथ साथ। तो स्टोरी पर आते हैं। हमारी स्टोरी का टाइटल है the throne of akbar. यहाँ पे हमारे लिए नया क्या है? नया है थ्रोन। थ्रोन का मतलब है राजगद्दी या सिंहासन। आप अकबर, ओके, अकबर का सिंहासन। स्टोरी पर आते हैं। Akbar was a great king. Simple sentence, Akbar was a great king, यानी अकबर एक महान राजा था। He was very fond of pleasure, riddles and amusement. He was very fond, fond का मतलब है शौक, ओके, फॉन्ड का मतलब है शौक। तो he was very fond, वो उसको बहुत शौक था, लेकिन किस चीज़ का शौक था? Of pleasure, riddles and amusement. मान लीजिए ये तीनों वर्ड हमारे लिए नए हैं, तो इसको हम सबसे पहले हिंदी में जान लेते हैं। प्लीजर का मतलब होता है आनंद, रिडल्स का मतलब होता है पहेलियाँ, एंड एम्यूजमेंट, एम्यूजमेंट का मतलब होता है मनोरंजन। यानी उसको आनंद, पहेलियों और मनोरंजन जैसे आनंदित चीज़ों का बहुत शौक था। इन his court, यहाँ पे कोर्ट का मतलब है दरबार। इन his court यानी उसके दरबार में the king had a jester, उसके पास, जेस्टर का मतलब है विदूषक, okay, the king had a jester यानी उसके पास एक विदूषक था। Who amused the king, यहाँ पे हु का मतलब कौन नहीं है, यहाँ पे हु का मतलब है जो। Who amused the king, जो एम्यूज्ड का मतलब है मनोरंजन करता था, the king राजा का, जो राजा का मनोरंजन करता था। वन डे यानी एक दिन, the jester said to himself, एक दिन जेस्टर यानी विदूषक, सेड यानी कहा, टू हिमसेल्फ यानी स्वयं से, एक दिन विदूषक ने स्वयं से कहा, क्या कहा? I shall sit on the king's throne to see it pleasure. I shall sit, मैं बैठूंगा, ऑन the कहाँ पर, किंग्स थ्रोन राजा के सिंहासन, जो उस पर बैठने पे जो आनंद मिलता है उसको देखने के लिए मैं राजा के गद्दी पर यानी सिंहासन पर बैठूंगा। He went into the hall, he went यानी वह गया, इनटू the hall यानी हॉल में। वेयर, वेयर का यहाँ पे मतलब कहाँ नहीं है, वेयर का मतलब यहाँ पे है जहाँ। Throne had been kept, throne had been kept जहाँ पे सिंहासन रखा गया था या सिंहासन स्थित था। After having a proper glance all round, यहाँ पे हमारे लिए एक नया वर्ड क्या है, ग्लैंस। सबसे पहले जान लेते हैं ग्लैंस का मतलब होता है नज़र, और एक होता है साइट मीन्स नज़र, लेकिन यहाँ पे ग्लैंस का प्रयोग किया गया है तो ग्लैंस का मतलब ही होता है नज़र। After having a proper glance यानी अच्छी तरह देखने के बाद, ऑल राउंड चारों तरफ, यानी चारों तरफ अच्छी तरह देखने के बाद, he sat on the throne, he sat यानी वह बैठा, ऑन the throne कहाँ पे, सिंहासन पे। वह चारों तरफ अच्छी तरह देखने के बाद वह सिंहासन पर बैठा। Hardly have a sat for a few minutes, hardly यानी कठिनाई से, लेकिन यहाँ पे है मुश्किल से। Had he sat for a few minute, कुछ ही समय के लिए यानी चंद मिनटों के लिए वह बैठा था। वेन यानी तभी, यानी उसी समय, वेन यानी तभी, ए सोल्जर्स केम एक सिपाही आया, एंड और caught the jester and beat him badly, caught यानी पकड़ लिया या पकड़ा, the jester यानी विदूषक को, एंड बीट हिम बैडली और उसको बुरी तरह से पीटा।
उसी समय एक सिपाही आया, उसे पकड़ा और उसे बुरी तरह से पीटा। The jester cried for help. The jester यानी विदूषक, क्राइड यानी चिल्लाया, फॉर हेल्प यानी मदद के लिए चिल्लाया। The king यानी राजा, हिमसेल्फ मीन्स स्वयं, केम टू सी यानी देखने के लिए आया है, what all the noise was about, मतलब राजा स्वयं ये देखने के लिए आए कि यह किस तरह की शोरगुल हुआ है। Next paragraph, the soldier said to the emperor, the soldier यानी सिपाही, सेड यानी कहा, टू the emperor, emperor का मतलब है सम्राट, यानी सिपाही ने सम्राट से कहा, your majesty महाशय, I found यानी मैंने पाया, the jester sitting on the throne, विदूषक को सिंहासन पर बैठे हुए, यानी मैंने विदूषक को सिंहासन पर बैठे हुए पाया। सो SO so means होता है इसलिए, I beat him, आई मैंने, बीट मैंने पीटा, ही मैंने उसे पीटा। The emperor asked the jester, emperor यानी सम्राट, आस्क्ड यानी पूछा, the jester यानी विदूषक से, यानी सम्राट ने विदूषक से पूछा, why did he sitting on the throne, वह सिंहासन पर क्यों बैठा। The jester replied यानी विदूषक ने उत्तर दिया, इन फियर यानी सहमे हुए यानी डरे हुए विदूषक ने उत्तर दिया, your majesty महाशय, I wanted यानी मैं चाहता था, टू नो यह जानना चाहता था, the pleasure in sitting on the throne यानी उस खुशी को, in sitting on the throne उस आनंद को जानना चाहता था जो उस सिंहासन पर बैठने पर मिलता है। ओके, Next, but I see that there can be no pleasure. But I see that, लेकिन मैं समझ गया कि there can be no pleasure, वहाँ कोई भी खुश नहीं हो सकता, वहाँ कोई भी आनंद नहीं हो सकता। सिंस यानी इस प्रकार, I had to suffer so much pain, यानी मुझे बहुत मतलब इतना दर्द सहना पड़ा, for sitting on the throne, इस गद्दी पर बैठने के लिए, only for a few minute, केवल कुछ समय के लिए, यानी केवल कुछ समय के लिए इस गद्दी पर बैठने के लिए मुझे इतना दर्द सहना पड़ा। इसका मतलब है your majesty यानी महाशय, how much pain you suffer by sitting on the throne every day. चलिए इस सेंटेंस का translate करते हैं। How much pain you suffered, आप इतना कष्ट यानी दर्द कैसे सहते हैं, by sitting on the throne यानी उस सिंहासन पर बैठे हुए, एवरी डे यानी प्रत्येक दिन, यानी प्रत्येक दिन आप इस सिंहासन पर बैठे हुए इतना दर्द कैसे सहन करते हैं। ओके, नेक्स्ट पैराग्राफ क्या है, दी एम्परर यानी सम्राट वाज वेरी मच प्लीज्ड, बहुत खुश हुआ था, विथ the jester's reply यानी विदूषक के उत्तर से सम्राट बहुत खुश हुआ। एंड मीन्स और, ही फॉरगेव हिम, फॉरगेव यानी माफ़ कर देना, क्षमा कर देना, ही फॉरगेव हिम वह उसे क्षमा कर दिया, माफ़ कर दिया, एंड सेट हिम फ्री और उसे जाने दिया, और उसे मतलब उस गलती का उसे दंड नहीं दिया। तो इस तरह से विदूषक ने अपने चतुराई से, अपने हाजिर जवाबी से राजा को जो है, सम्राट को, akbar को इम्प्रेस कर दिया और अपने दंडित होने से बच गया। और इसी तरह की वीडियो और इंग्लिश सीखने की तमाम तरीके की वीडियोज़ आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, वहाँ से आप जाके चेक कर देना। Thanks for watching.